Okay, so let's start this. Hello and welcome back everyone to this another video. आज के वीडियो में भाई हम लोग इंडियन फाइनेंशियल मार्केट का पार्ट वन देखने वाले हैं, ठीक है। CSEET exams 2020 में कभी भी दे लो भाई एग्जाम, ये एप्लीकेबल रहेगा, ठीक है। तो टेंशन का एकदम दरकार ही नहीं है। अपने को क्या करना है, बस अपने को ध्यान से ये चैप्टर जो है ख़त्म करना है। economics का चैप्टर फोर होगा ये। और मैं एक स्पेशल बात बता दूं भाई, ये जो चैप्टर है ना ये बहुत लंबा जाने वाला है, ठीक है। जैसे कि अपना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन गया नहीं था बहुत लंबा, तो वैसे ही जाने वाला है ये चैप्टर, ठीक है। तो जिसके पास पेशेंट नहीं है वो पेशेंट लेके बैठे, ठीक है, पेशेंस लेके बैठे, पेशेंट को नहीं लाना, पेशेंस लेके बैठना है, ठीक है ना भाई। तो चलो स्टार्ट करती है आज का पहला टॉपिक। तो आज का पहला जो टॉपिक होगा वो होगा overview of Indian financial ecosystem. क्या है भाई मेरे? Overview of Indian financial ecosystem. दिख रहा है ये? हाँ जी, ये आ जाओ। क्या बताएं यहाँ पे? सबसे पहले बताया कि यार the financial system of a country, किसी भी कंट्री का जो फाइनेंशियल सिस्टम है ना वो कंसर्न रहता है कुछ चीज़ों के लिए। अभी कौन सी चीज़ सर, कौन सी चीज़ों के लिए कंसर्न रहता है सर वो? एक तो allocation and mobilisation of savings, कैसे हम लोग एक पर्टिकुलर सेविंग को एलोकेट करें और मोबिलाइज करें, समझ में आ रहा है ना? अभी allocation of allocation and mobilisation of savings का मतलब ये समझ लो कि यार एलोकेशन मतलब क्या, एलोकेशन इन ए सेंस ये होता है कि आपने ना सेविंग किया है, उसमें से कितना मेरे को सेव करना है, कितना मेरे को मोबिलाइज करना है, किस कितना मेरे को सेव करना है और कितना मेरे को मोबिलाइज करना है, कितना मेरे को सेव करना है, कितना मेरे को mobilise in a sense invest करना है, समझ में आ रहा है? Allocation and mobilisation of savings, ठीक है। पूरा तो आप नहीं इन्वेस्ट कर लेते सेविंग्स में से, आपने पूरा सेविंग रखा है, पूरा सेविंग के आपका जमा पूंजी पूरा इन्वेस्ट कर देते हो, ऐसा तो नहीं होता सर। तो ये हो गया, ठीक। उसके बाद देखो प्रोविजन ऑफ फंड, ठीक है, फंड्स के लेके प्रोविजन जो है रिलेटेड टू दैट। उसके बाद facilitating the financial transactions, financial transactions को कैसे फैसिलिटेट करें। उसके बाद developing financial markets, financial market कैसे डेवलप करें हम लोग। Provision of legal financial structure, what are the provisions of the legal financial structures के बारे में भी हम लोग पढ़ने वाले हैं। Provisions of financial and advisory services, ठीक है, फाइनेंशियल एडवाइजरी सर्विस का क्या क्या प्रोविजंस होना चाहिए उसके ले उसको लेके कंसर्न रहता है बेटा अपना Indian financial system of a country. कोई भी इंडिया का बात करें तो इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम है कि नहीं। अभी हम लोग देखेंगे कि यार ये जो इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम है या फिर फाइनेंशियल सिस्टम है, इसका इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या है सर, इसका इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या है, मेरे को ये बता दो, कैरेक्टर्स बता दो सर, इसका पावर बता दो। Features of a financial of a financial, ये यहाँ पे होगा फाइनेंशियल सिस्टम, ठीक है। और कोई भी फाइनेंशियल सिस्टम का ये फीचर्स रहता है, मेन फीचर्स, इंपॉर्टेंट फीचर्स। देखो It plays an important role in economic development of a country. एक कंट्री को डेवलप करने में ना, इकोनॉमिकली डेवलप करने में, एवे डेवलप नहीं, इकोनॉमिकली डेवलप करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्या सर? इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम या फिर financial system. It encourages both saving and investment. ये इनकरेज करता है क्या सर? सेविंग और इन्वेस्टमेंट। सेव करो उसके बाद इन्वेस्ट करो। उसके बाद it links savers and investors. हाँ जी, ये सेवर और इन्वेस्टर को एक, एक, एक तरीके से लिंक कर देता है, ठीक है। किसी बंदे को पास जाओगे, बैंक के पास आप जाओगे पैसा सेव करने के लिए, बाद में बैंक ये पैसा जो है वो तो इन्वेस्ट ही करेगा ना भाई, कहीं ना कहीं पर इन्वेस्ट ही कर देगा ना, उसी, उसी की वजह से तो बैंक चलते हैं। बैंक कैसे चलते हैं? उसी प्रकार से चलता है ना बैंक। समझ में आ रहा है? It assist in capital formation, capital कैसे फॉर्म करे उसको लेकर हेल्प करता है। It facilitates expansion of financial market, financial market को एक्सपांड करने में लिए फैसिलिटेट करता है भाई ये चीज। समझ में आ रहा है? उसके बाद देखो नेक्स्ट इंपॉर्टेंटली हम लोग समझेंगे यहाँ पर क्या है चीज। देखो ध्यान लगाओ, देखो क्या बता रहे कि देखो इंडिया, एक एक लाइन के पढ़े, एक एक लाइन पढ़ेंगे, ठीक है, जितना इंपॉर्टेंट है उतना पढ़ेंगे, उतना मार्क कराएँगे, कोई दिक्कत नहीं है, आपको बस ध्यान लगाना है। India has a diversified financial sector undergoing rapid expansion, both in terms of strong growth of existing financial services firms and new entities, both in terms of पुराना वाला और नया एंटिटीज, ठीक है। पुराना कौन सा sir? Existing financial service firm and new entities entering the market, ठीक है। The sector comprises commercial banks. तो इस सेक्टर में कौन सा कौन से कौन से कौन से चीजें आते हैं, देखो अच्छे से देख लो। कॉमर्शियल बैंक्स, सर कहाँ पे, सर कहाँ पे ये सब आता है, पहले देख लो क्या आता है, वो तो देख लो पहले। एक आता है कॉमर्शियल बैंक, उसके बाद insurance companies, non banking financial companies, cooperatives, pension funds, mutual funds and other smaller financial entities. समझ में आ रहा है? ये हम लोग फाइनेंशियल सेक्टर के बारे में बात करें, जहां पे फाइनेंशियल सेक्टर्स कौन से कौन से है। ओके, एक होता है कॉमर्शियल बैंक, एक होता है इंश्योरेंस कंपनीज, जहां पे देखो सिंपल वे में समझाऊं तो ये है कि बेटा ये जो फाइनेंशियल सेक्टर्स है ना, यहाँ पे पैसा जाता है और उसके बाद इन्वेस्ट होता है, यहाँ पे पैसा जाता है और उसके बाद इन्वेस्ट होता है। समझ में आ रहा है क्या है? Commercial banks, insurance companies, non banking financial companies, NBFC जो कहते हैं हम लोग, cooperatives, pension funds, mutual funds and other similar financial entities. Clear है भाई? उसके बाद देखते हैं। The banking regulator has allowed new entities such as payment bank to be created recently, thereby adding to the type of entities operating in the sector. तो हाल फिलहाल क्या नया चेंज आया है कि यार जो पेमेंट बैंक है ना, पेमेंट्स बैंक, ठीक है, उनको भी इंक्लूड कराया गया है। कहाँ पे सर इंक्लूड कहाँ, कहाँ पे कराया गया है sir? In the financial sectors. तो फाइनेंशियल सेक्टर्स में हम लोग अभी पेमेंट बैंक के बारे में पढ़ने वाले हैं। समझ में आ रहा है? पेमेंट बैंक जो होता है ये फाइनेंशियल सेक्टर्स में आ चुका है, हाल फिलहाल इनका जो है, अ, घर, घर प्रवेश हुआ है। समझ में आ रहा है ना? कहाँ पे सर? फाइनेंशियल सेक्टर्स में। तो यार इसमें पेमेंट बैंक कौन सा है सर? पेमेंट बैंक का एग्जाम्पल दो ना सर।
भाई साहब एडवर्टाइजमेंट नहीं देखते, पेटीएम करो। हाँ बेटा, payment bank, Paytm payment bank है कि नहीं? याद आ रहा है कुछ? धुंधला धुंधला सा याद आ रहा है? आज देख लियो एडवर्टाइज, ठीक है। अभी इधर आओ। Financial service sector consist of the capital markets. Okay, financial service sector consist of the capital market, insurance sectors and non banking financial companies. India's gross national saving, India's gross national saving GDS as a percentage of gross domestic product GDP stood to thirty fifty, thirty point fifty percent in 2019. The total amount of initial public offering increased to 84,357 crores. Sir ये इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग क्या होता है? देखो भाई बहुत सिंपल है। इनिशियल पब्लिक, पब्लिक ऑफरिंग क्या होता है ना कि यार पहला, पहला जब कंपनी जो है ना, कंपनी वो क्या करता है, अपना शेयर्स जो है ना वो सेल करता है। कहाँ पे सर? स्टॉक एक्सचेंज पे। पहला पहला नए नए, समझ में आ रहा है, उसको कहते हैं हम लोग इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। मैंने पहले भी बताया था इसके बारे में, आईपीओ के बारे में हम लोग ना बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ने वाले हैं सभी में, जो कि एग्जीक्यूटिव लेवल पे है। ओके, अभी देखो, हाँ जी कितना पता चला सर, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग जो है वो इंक्रीज हुआ कहाँ से कहाँ तक, दिल से दिल तक। देखो 84,375 करोड़, ठीक है, by the end of financial year 2018। Okay, IPO reached US dollar 1.94 billion in nine, in, uh, financial year 19। तो 18, देखो फाइनेंशियल ईयर 18 तक कब कहाँ तक था, फाइनेंशियल ईयर 18 जब था ना तब 84,357 करोड़ थे, ठीक है, करोड़ थे, जो कि है यूएस डॉलर में हम लोग 13,089 मिलियन के हिसाब से हम लोग करेंगे, ठीक है। तो यूएस डॉलर में अगर हम लोग समझे तो कितना था 2018 को, 18 को था 13,089 मिलियन, और 2019 को कब क्या हो गया, 2019 को क्या था, देखो 2019 को रीच हुआ 1.94 बिलियन, बहुत ज़्यादा हुआ ना सर, हाँ जी बहुत ज़्यादा हुआ, तो बढ़िया ही तो हुआ। उसके बाद देखो ultra high net worth individual, ultra high net worth individual. अभी अगर आपने को, आपको जानना है ना कि ये ultra high net worth individual क्या होता है, सबसे पहले जानना होगा नेट वर्थ इंडिविजुअल कौन होता है, नेट वर्थ इंडिविजुअल कौन बंदे होते हैं। मैं एक सिंपल सा तरीके से आपको बताता हूँ नेट वर्थ इंडिविजुअल कौन होता है। जैसे ना कभी कभार क्या करते हैं पब्लिक जो है ना प्राइवेट प्लेसमेंट करते हैं, प्राइवेट प्लेसमेंट, ठीक है, प्राइवेट प्लेसमेंट करते हैं। सर प्राइवेट प्लेसमेंट मतलब शेयर्स जो है ना, शेयर्स वो प्राइवेटली बंदों को बेचते हैं। तो ये प्राइवेट प्लेसमेंट का मैक्सिमम लिमिट पता है, मैं आपको ना थोड़ा ज्ञान दे रहा हूँ, ले लो, बहुत बढ़िया ज्ञान है। तो 200 है मैक्सिमम प्राइवेट प्लेसमेंट जो है ना वो हम लोग, अ, 200 कर सकते हैं, समझ में आ रहा है, 200 बंदों को प्राइवेट प्लेसमेंट कर सकते हैं। मतलब समझो मेरा बात, पर्सनली हम जाकर पकड़ लो मैंने एक कंपनी खोला, पर्सनली मैंने जाके कल जाऊँ, जाऊँगा मैं मोदी साहब के पास, ठीक है, जाकर बोलूँगा मोदी साहब मैंने ना, मैंने आपको ना प्राइवेट प्लेसमेंट करना है सर, आप थोड़ा मेरा शेयर्स खरीद लीजिए सर। मोदी बोले, मोदी मोदी अगर बोलेगा ठीक है तो ठीक है, नहीं है तो मैं जाऊंगा अंबानी के पास। अंबानी को जाके बोलूँगा अंबानी सर मेरा जो है ना शेयर्स खरीद लीजिए सर, प्राइवेट प्लेसमेंट कर रहा हूँ सर, सर सिर्फ आप ही को दे रहा हूँ सर, स्पेशल ऑफर है सर, आपको दे रहा हूँ सर। फिर अगर अंबानी ने बोला नहीं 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 नहीं, फिर मैं जाऊँगा टाटा के पास, ठीक है, रतन टाटा के पास। मैं बोलूँगा sir ji, sir ji please sir ji मेरा थोड़ा शेयर्स खरीद लीजिए सर जी, प्राइवेट प्लेसमेंट कर रहा हूँ सर, सर मैं प्राइवेट प्लेसमेंट कर रहा हूँ। तो एक ध्यान लगाओ, ये ये जो बात है ना, हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल, ये कौन है? बड़े आदमी जिनके पास बहुत पैसा है, समझ में आ रहा है। तो ये जो मोदी साहब है उनके पास पैसा बहुत नहीं है, मैंने मजाक में उनका नाम लिया है, तो ये मत बोलना सर मोदी क्या बहुत पैसे वाले हैं, वो हाई नेट इंडिविजुअल कैसे हो गए, नहीं वो नहीं है, वो इग्नोर करो। और मुकेश अंबानी, ठीक है, उसके बाद अपना रतन टाटा, इनको समझो, इनके बारे में डिस्कस करते हैं, वो लोग हैं हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल, वो तो ultra high net worth individual होते हैं, समझ में आ रहा है। अल्ट्रा हाई नेटवर्थ तो वो बंदे हैं। हाई नेटवर्थ का मीनिंग यह है कि उनसे थोड़ा कम कम जो है, लेकिन उनके पास कैपेसिटी है बढ़िया बढ़िया मतलब इन्वेस्टमेंट करने का, समझ में आ रहा है। उनको कहते हैं हम लोग हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल। और उनसे भी ज़्यादा जो जिसके पास कैपेसिटी रहता है खरीदने को शेयर्स, उसको कहते हैं हम लोग ultra high net worth individual, समझ में आ रहा है ना। तो ये है ultra high net worth individual increase to two thousand six hundred ninety seven in twenty eighteen. तो हम लोग सोचेंगे सर ये तो इतना कम रेशियो है 2697, इसके पीछे ना करोड़ लगा है ना लाख लगा है ना ना कुछ लगा है सर, कुछ नहीं लगा, बस थाउजेंड के रेट पे चल रहा है सर। हाँ भाई, इतना अल्ट्रा अल्ट्रा लेजेंड बंदे हैं ना अपने दुनिया, अपने इंडिया में, अल्ट्रा हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स है ना अपने इंडिया में, बहुत है। ये होते हैं ultra high net worth individuals, बस नॉर्मली नेटवर्थ इंडिविजुअल नहीं, अल्ट्रा मतलब बहुत ज़्यादा उनके पास कैपेसिटी है, समझ में आ रहा है, billionaires. And the population of U H N W I have grew by one one eight percent from twenty thirteen to twenty eighteen. अभी आप बोलोगे सर ये U H N W I क्या है? भाई ultra high net worth individual, वो ग्रो हुआ है। 2018 में कितना था? 2697, और वो ग्रो कितना हुआ देखो, हैज ग्रू बाय 118%, मतलब 100% से ज़्यादा ग्रो हुआ है, hundred, one hundred eighteen percent from 2013 to 2018, ठीक है। इस दौरान में 118% बढ़ोतरी हुआ है किस चीज़ पे? हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल में। अभी एक बात समझो, ये जो, ये जो क्वेश्चंस है ना, ये डैम श्योर आने वाले एग्जामिनेशन पे, तो ये ध्यान रखो, ये ultra high net worth individual कितना इंक्रीज हुआ नहीं हुआ, ये सारे बनते हैं क्वेश्चंस।
क्लियर है भाई? उसके बाद निकले हम, देखो अभी हम लोग देखने वाले हैं noteworthy developments in Indian financial ecosystem. इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब ये है ना भाई कि वो कौन सा डेवलपमेंट है, वो कौन सा डेवलपमेंट है जो कि नोट करने के लिए काबिल तारीफ है। समझ में आ रहा है? जो काबिल का, काबिल है कि हम लोग नोट डाउन करें उसको। तो इंपॉर्टेंट, सिंपल में मैं समझाऊं आपको तो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स कौन से हैं वो बता दो सर। सबसे पहला, rising income are driving the demand for financial services across income brackets. क्या बताया यहाँ पे? Rising income are driving the demand for financial services across income brackets. तो क्या बताया कि यार इनकम जैसे बढ़ रहा है ना वैसे वैसे डिमांड बढ़ रहा है for what? Financial services. Financial services. मेरा इनकम बढ़ेगा तो मैं फाइनेंशियल सर्विस नहीं दूँगा, मैं कल एक बैंक नहीं खोलूँगा, मेरा अगर इनकम बढ़ा तो सोचो, या फिर एवं ही मतलब फाइनेंशियल सर्विसेज नहीं दे दूँगा, बताओ, एनबीएफसी नहीं खोलूँगा, बताओ। हाँ बेटा, तो वही जैसे इनकम राइज होता है the demand for financial services, okay, driving the demand for financial services across the income brackets. Clear? Clear है? अगर इनकम नहीं बढ़ेगा, इनकम नहीं बढ़ेगा तो हम, तो अगर मेरे पास पैसा नहीं है ना तो मैं किसको जाकर मांगूँगा? अगर लोगों के पास इनकम बढ़ेगा तभी ना जाके तो यार फाइनेंशियल सर्विसेज मिल पाएगा मेरे को। उसके बाद देखो, financial inclusion driven by RBI has expanded the target market to semi urban and rural areas. तो फाइनेंशियल इंक्लूजन जो है ड्रिवन बाय आरबीआई का मतलब क्या है कि आरबीआई जो ना वो टारगेट कर रहा है किसको सर? सेमी अर्बन और रूरल एरियाज को, सो दैट उनको फाइनेंशियली ना सिक्योर कर पाए, ओके, फाइनेंशियली हेल्प कर पाए। अभी देखो, investment corpus in India insurance sector can rise to US dollar one trillion by 2025। ये भविष्यवाणी है, ओके, 2025 तक 1 ट्रिलियन पहुँच जाएगा। कौन sir? Insurance sector. Credit credit insurance and investment penetration is rising in rural areas. इसका मतलब क्या है? Credit insurance and investment penetration is rising in rural areas. Rural areas में ना, रूरल मतलब वो गाँव वाला एरिया, वहाँ पे क्या हो रहा है? क्रेडिट इंश्योरेंस देने वाले लोग, इन्वेस्टमेंट करने वाले लोग, वो जो है ना ज़्यादा पेनिट्रेट कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल दे ज़्यादा घुस रहे हैं कहाँ पे? रूरल एरियाज पे। समझ में आ रहा है? अभी देखो हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल आया ना इधर पे, देखो हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल, इनके बारे में हम लोग समझेंगे। देखो participation is growing in the wealth management segment, okay, wealth management segment में इसका बढ़ोतरी हो रहा है। Lower mutual fund penetration of 5 to 6% reflects latent growth opportunities. यार लेटेंट ग्रोथ के मतलब हम लोग इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि यार ये जो म्यूचुअल फंड है ना, इसके पास बहुत ज़्यादा कैपेसिटी है, इसके पास बहुत ज़्यादा कैपेसिटी, लेकिन ना सर प्रॉब्लम कहाँ पर है बताऊँ मैं? प्रॉब्लम यहाँ पर है कि यार ये जो है ना अनएक्सप्लोर्ड रह गए हैं, अनएक्सप्लोर्ड रह गया है कि मतलब उनका जो ग्रोथ है ना बहुत कम हो रहा है, इसलिए उनका जो ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ है वो भी कम हो रहा है। उसके बाद देखो the government of India launched India Post Payment Bank IPPB, okay, to provide every district with Every district with one branch which will have increase rural penetration. तो इंडिया तो इंडिया का गवर्नमेंट क्या कर रहा है, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक जो है ना वो उन्होंने लॉन्च किया है। For what sir? So that so that rural areas में ना, रूरल एरियाज में ब्रांचेस खोल पाए और उनमें उनमें क्या हो पाए, उनमें जो फिनेंशियल ट्रांजैक्शंस है, फाइनेंशियल इंटरसेक्शन है, फाइनेंशियल पेनिट्रेशन है वो इंक्रीज हो पाए, ठीक है, इन द रूरल एरियाज, है कि नहीं। अभी यार गाँव में अगर बैंक ना खोले या फिर पोस्टल सर्विसेज ना खोले तो वहाँ पर सेविंग्स कैसे होगा? समझो एक बात, सेविंग कैसे करेंगे लोग और उसको इन्वेस्ट भी कैसे कर पाएँगे सब लोग, है कि नहीं? वो भी तो है, सोचो सोचो। अभी देखो, India benefits from a large cross utilization of channels to expand reach of financial sector, ठीक है। Maharashtra has launched its mobile wallet facility along transferring of funds from other mobile wallets. Maharashtra is the first state to launch it. तो महाराष्ट्र जो है ना वो वो पहले थे जो कि मोबाइल फैसिलिटी, जो कि मोबाइल वॉलेट्स नहीं रहता यार, हाँ जी, जो कहते हैं हम लोग फ़ोन पे, उसके बाद और भी बहुत सारे हैं, पेटीएम भी एक एक प्रकार की मोबाइल वॉलेट वॉलेट ही है, है कि नहीं। उसके बाद उसके बाद और बताओ, और बहुत सारे हैं सर, बहुत सारे सर, गूगल पे, नहीं गूगल पे तो वॉलेट नहीं है, वो डायरेक्ट जाता है बैंक से। और बताओ मेरे को, बताओ, मोबी क्विक, फ्री चार्ज, है कि नहीं, बहुत सारे हैं। तो महाराष्ट्र था जो पहला मोबाइल वॉलेट फैसिलिटी लॉन्च किए थे। उसके बाद देखो एज ऑन अक्टूबर 2018, तो ये सारे जो चीज़ है ना भाई, आप लोग डरो मत, ये सब देख के आपको लगता होगा सर हम लोग कैसे याद रखेंगे, कैसे याद रखेंगे, ये, ये याद रखने का चीज़ है क्या भाई, बताओ मेरे को एक चीज़ याद रखने का चीज़ है? नहीं है सर। ये हम लोग जो है ना आराम से अपने दिमाग में सोचते सोचते, मतलब एमसीक्यू में पूछ लेगा ना कौन सा स्टेट सबसे पहला था, बताओ ज़रा, बताओ ज़रा कौन सा स्टेट सबसे पहला था जो कि महा जो कि मोबाइल वॉलेट जो है वो लॉन्च किया था। तो अब मुस्कुराते मुस्कुराते महाराष्ट्र टिक कर दोगे, ये मेरा गारंटी है अगर आप वीडियो अच्छे से सुन रहे हो तो। उसके बाद देखो, as of October 2018 the financial inclusion lab has selected 11 fintech innovators with an investment of 9.5 million promoted by the IIM Ahmedabad. अभी बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे सर ये फिनटेक इनोवेटर्स कौन है सर, ये अलग प्रकार का साइंटिस्ट होते हैं क्या? देखो फिनटेक इनोवेटर्स का मतलब होता है, फिनटेक का मतलब होता है फिनेंस, ठीक है, finance in what, finance in electronic way, ठीक है, टेक्नोलॉजी को यूज़ करके, टेक्नोलॉजी को यूज़ करके कैसे हम फिनेंस जो है वो हम लोग एक्सपांड कर पाए, ओके। उसमें इन्वेस्टमेंट हुआ भारी भारी तरीके से, देखो कितना इन्वेस्टमेंट हुआ, 9.5 million, promoted by what, promoted by whom, IIM Ahmedabad, okay, Bharat inclusion initiatives along with JP Morgan, Michael and Suzanne Dell Foundation and the Bill and and the Bill and Melinda Gates Foundation. यार सर बिल गेट है क्या सर ये? हाँ जी, Bill and Melinda Gate Foundation. Sir ये बिल एंड मिलिंडा कौन है बेटा? बिल तो है गेट जो आपको पता है, और मिलिंडा उनका धर्मपत्नी, ठीक है। तो ये सारे मिल के प्रमोट किया, 9.5 मिलियन जो है वो इन्वेस्ट कर रहा है, समझ में आ रहा है, in what, फिनटेक इनोवेटर्स। अभी देखो, government has approved new banking licenses and increase the FDI limit in the insurance sector. हाँ जी बेटा, ये तो बहुत पढ़ते आ रहे हैं। उसके बाद देखो क्या है, बहुत कम है, फटाफट हो जाएगा। Key facets and growth of financial institutions in India. The financial, the significant characteristics of Indian financial system are is under. बेटा अभी बताएँगे significant characteristic of Indian financial system are is under. उसके बाद देखो क्या क्या है। प्लेस ए पिवटल रोल, मतलब सर बेटा पिवटल मतलब इंपॉर्टेंट, क्रूशियल रोल, ठीक है, important role in accelerating the rate and volume of saving through provision of different financial instruments and efficient mobilization of saving. Now it is playing a significant role in increasing the national output by providing fund to corporate customers to expand their business operations. ये सर एक्सप्लेन करेंगे सर, बट एक्सप्लेन करने के लिए क्या है, जो एक्सप्लेन करने का टाइम आएगा मैं एक्सप्लेन कर दूँगा। ये क्या है, सिंपल है। देखो यहाँ पर क्या बताया, प्लेस ए पिवटल रोल मतलब इंपॉर्टेंट रोल इन एसिलरेटिंग, मतलब स्पीड करने के लिए किस चीज़ का sir, the rate and volume of saving. Saving जो है उसका किस रेट से और किस वॉल्यूम से हम लोग सेव कर पाए, मतलब स्पीडी तरीके से, through the provision of different financial instruments and effective mobilisation of saving, वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले, प्ले करता है। कौन सर? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस। समझ में आ रहा है? तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस देखो, पढ़ने का ढंग, ढंग होता है। देखो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, ठीक है, through their provision of different financial instruments and efficient mobilisation of saving plays a vital role और इंपॉर्टेंट रोल और पिवटल रोल, कुछ भी कह लो, in accelerating the rate and volume of saving. अभी आ रहा है लाइन पे, बढ़िया। अभी देखो इसके में, इसमें क्या बोला, it is, uh, it is playing a significant role in increasing the national output. हाँ जी, नेशनल आउटपुट बढ़ोतरी करने में सिग्निफिकेंट रोल प्ले कर रहा है सर कौन? Financial institution. बाय प्रोवाइडिंग, कैसे sir? Providing fund to corporate customers to expand their business operations. Corporate customers को मतलब बिजनेसेस को, कंपनीज को लोन दे रहे हैं ना। Safeguard the interest of the investors by ensuring smooth financial transactions. Investors के इंटरेस्ट को सेफ गार्ड करने के लिए, ठीक है, कर रहे हैं, करने के लिए नहीं, कर रहे हैं, by what, by how, how sir, कैसे? By ensuring smooth financial transactions. Financial transaction बहुत स्मूथली लेकर जा रहे हैं वो थ्रू रेगुलेटरी बॉडी। सर वो सब क्या पॉसिबल कैसे होते हैं सर? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जो है वो इन्वेस्टर्स लोगों का इंटरेस्ट कैसे सेव करते हैं सर, कैसे सेफ गार्ड करते हैं सर, कैसे गार्ड करते हैं sir? By smooth financial transactions. और वो स्मूथ फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस कैसे होता है सर, कौन रेगुलेट करता है? देखो, by the regulatory bodies like Reserve Bank of India, Securities Exchange Board of India, SEBI etcetera. Clear में आ रहा है? तो ये जो रिजर्व बैंक आरबीआई है, एसबीआई है ना, वो स्मूथ फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस जो है वो फैसिलिटी देते हैं, ओके, इन्वेस्टर्स को, सो दैट उनका जो उनका जो इंटरेस्ट है ना वो सेव हो। इंटरेस्ट मतलब सर, इंटरेस्ट मतलब वो वाला इंटरेस्ट नहीं, पैसे में इंटरेस्ट मिलता है वो वाला इंटरेस्ट नहीं, देयर लाइक्स एंड डिसलाइक, समझ में आ रहा है ना, उसका इंटरेस्ट वो सेफ गार्ड हो, मेरे को चाहिए ये चीज़, ठीक है, वो जो मेरा इंटरेस्ट है वो प्रोटेक्ट करके रख पाए बैंक, समझ में आ रहा है ना, मेरे को कोई भी किसी भी प्रकार का फ्रॉड नहीं चाहिए, तो वो जो टिपिकल चीज़ है वो बैंक्स जो है वो सेव करके रख पाए, समझ में आ रहा है, वो सेफ गार्ड करके रखे। कौन सा बैंक सर? आरबीआई, सेबी, ठीक है, ये रेगुलेटरी अथॉरिटीज है फाइनेंशियल मार्केट का, समझ में आ रहा है। अभी देखो नेक्स्ट देखो, <clears throat> contribute substantially towards the economic development, raising the standard of living of the people, easy है। Promotes development of weaker section of the society, weaker section of the society को promote करता है उसको develop करने में, through rural development banks and cooperative societies। कैसे sir? Development, rural development banks जो है ना वो रूरल एरियाज में वो लोग बिठाते हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटीज बिठाते हैं, कहाँ पर? रूरल एरियाज पे। उसके बाद assist corporate customers to make better financial decisions by offering effective financial advisory services, ठीक है, असिस्ट करते हैं कॉर्पोरेट कस्टमर्स को to make better financial decisions by offering effective financial advisory services. तो फाइनेंशियल एंड एडवाइजरी सर्विसेज तो भी देते हैं ना बेटा, बैंक में चले जाओ और आप बोलो मेरे को इन्वेस्ट करना है, बैंक वाले चार पाँच जन बिठा देंगे आपके सामने, बोलेंगे सर यहाँ पे इन्वेस्ट करो, सर यहाँ पे इन्वेस्ट करो। तो ये जो है ना फाइनेंशियल सर्विसेज भी देता है ना बेटा, हाँ जी, एडवाइजरी सर्विसेज। ओके, उसके बाद देखो facilitates financial deepening and broadening. Financial deepening refers to the increase in financial asset as a percentage of GDP and financial broadening pertains, मतलब pertains का मतलब दर्शाता है, refers to increasing number of participants in the financial system. Clear है भाई मेरे, कोई दिक्कत नहीं है सर। नेक्स्ट देखते हैं अभी मेन पार्ट, अभी बैंकिंग सेक्टर, अभी बैंकिंग सेक्टर हम देखेंगे। बैंकिंग सेक्टर में भी बहुत कुछ है देखने के लिए, वो हम लोग देखेंगे। ओके, डरना मत, मैं हूं ना भाई, डरने का नहीं, मैं हूं, मेरे साथ हाथ पकड़ के चलो, आराम से निकल जाओगे, समझ में आ रहा है। अभी देखो बैंकिंग सेक्टर, ये क्या है सर बैंकिंग सेक्टर? देखो the growth of Indian financial system ना, ये डिपेंड करता है, देखो ये डिपेंड करता है, ये कवर करता है फाइनेंशियल सिस्टम को, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम का ग्रोथ जो है ना वो किसके ऊपर डिपेंड करता है? Most probably banking sector, mutual fund और इंश्योरेंस सेक्टर के ऊपर। तो तीनों हम लोग डिकोड करने वाले हैं, लेकिन आज के वीडियो में हम लोग बस बैंकिंग देखने वाले हैं, ठीक है। बैंकिंग बहुत बड़ा है ना भाई, तो बैंकिंग देख लेंगे। तो बैंकिंग सेक्टर, ठीक है, बैंकिंग सेक्टर में क्या बताया, the banking industry handles finances in the country including cash and credit. हाँ जी, कैश जो है वो हैंडल करता है और क्रेडिट भी हैंडल करता है, समझ में आ रहा है। Banking are the initial bodies that accept deposit and grant credits.
To the entities and play a major role. Accepting deposit मतलब क्या? हाँ जी, पैसा लेना। डिपॉजिट मतलब बैंक में क्या करने जाते हो? डिपॉजिट करने ही तो जाते हो। और ग्रांट लोन्स बाकी बंदे किस लिए जाते हैं, बाकी सारे बंदे किस लिए जाते हैं? सर लोन दे दीजिए, सर लोन दे दीजिए, वो लोन के कारण, ठीक है, जाते हैं। तो बैंक क्या करते हैं, डिपॉजिट जो है उनका फैसिलिटी आपको देता है और लोन भी ग्रांट करता है। Granting credit to the entities and plays a major role in maintaining the economic structure of a country. अभी देखो, given their importance in the economy, banks are kept under strict regulations in most of the countries. हाँ जी, बैंक बहुत स्ट्रिक्ट रेगुलेशन के थ्रू फॉलो करता है। सबसे बड़ा इंडिया में जो है बैंकिंग रेगुलेशंस, बैंक को रेगुलेट कौन करता है? RBI, Reserve Bank of India is the apex banking institution that regulates the monetary policy in the country. ठीक है, अभी बैंक्स जो है ना वो क्लासीफाई होता है किस प्रकार में सर? देखो, सबसे पहला होता है कॉमर्शियल बैंक्स, उसके बाद स्मॉल फाइनेंशियल फाइनेंस बैंक, उसके बाद पेमेंट बैंक, उसके बाद कोऑपरेटिव बैंक। क्लियर है? मेरे को ना सबसे पहले आपको पेमेंट बैंक पढ़ाना है, मैं पढ़ा सकता हूँ अगर आप परमिशन दो तो। सबसे पहले मेरे को पेमेंट बैंक पढ़ाना है, क्योंकि मैंने जो एग्जाम्पल दिया ना वो इधर पे है। तो मेरे को सबसे पहले पेमेंट बैंक पढ़ाना है, आपको देखना है सबसे पहले पेमेंट बैंक। पेमेंट बैंक यहाँ पर है, देखो फटाफट कर लेंगे हम लोग। पेमेंट बैंक में क्या लिखा है? This is a relatively new model of bank in the Indian banking industry. नया नया आया है बेटा, ताज़ा ताज़ा। It was conceptualized by the RBI. RBI ने सोचा कि ऐसा लाना चाहिए and is allowed to accept a restrict deposit. ठीक है, बहुत भारी मात्रा में आप सेव नहीं कर सकते, एक रिस्ट्रिक्टेड लेवल है जहां पे आप सेव कर सकते हैं। They also offer ATM cards, हाँ जी, debit cards, net banking, mobile banking. ठीक है, the following are the payment banks in India. सबसे पहले पेटीएम करो, Paytm payment bank, Airtel payment bank, Fino payment bank, India post payment bank. Clear है भाई? क्लियर है भाई? पेमेंट बैंक। अभी आ जाओ इधर पे, कॉमर्शियल बैंक्स पे आते हैं। कॉमर्शियल बैंक्स में क्या बताया सर? कॉमर्शियल बैंक्स क्या है सर? कॉमर्शियल बैंक्स जो है हम लोग यहाँ से स्टार्ट करने वाले, पब्लिक सेक्टर बैंक्स पहले देख लेते हैं, उसके बाद देखेंगे प्राइवेट सेक्टर बैंक, उसके बाद देखेंगे हम लोग foreign bank, regional rural bank. तो चार प्रकार के कॉमर्शियल बैंक्स हैं। सबसे पहला पब्लिक सेक्टर में देखते हैं। Banks are the nationalised bank. देखो, public sector banks are the nationalised bank and account for more than 75% of the total banking business in the country. India में 75% हिस्सा ना बेटा जो बैंकिंग इंडस्ट्री में कवर करते हैं ना वो पब्लिक सेक्टर बैंक होते हैं, प्राइवेट नहीं। 75% पब्लिक सेक्टर और बाकी जो है डिवाइडेड है प्राइवेट सेक्टर में, फॉरेन बैंक्स में, रीजनल रूरल बैंक्स में। ठीक है, आरआरबी जिसको कहते हैं हम लोग। इधर पे आ जाओ। Banks are those in which major stake of equity is held by private sector. हाँ जी, प्राइवेट सेक्टर। अच्छा, इधर पे देख लेते, पब्लिक सेक्टर खत्म नहीं हुआ। Majority of the stake in this banks are held by the government. ठीक है, प्राइवेट सेक्टर में देखते क्या बताया कि विच स्टे इक्विटी, उसका जो इक्विटी है ना, इक्विटी शेयर्स जो है is held by the private share holders. All the bank King rules and regulations laid down by the RBI will be acceptable on private sector banks as well. तो जितना भी आरबीआई ने आरबीआई ने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जितने भी प्रकार के रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए हैं ना, वो प्राइवेट सेक्टर के ऊपर भी ठोकेंगे। पब्लिक सेक्टर तो ठोक रहा है पहले से, प्राइवेट सेक्टर के ऊपर भी ठोकने वाले हम लोग, समझ में आ रहा है। उसके बाद देखो फॉरेन बैंक देख लेते हैं। क्या बताया कि foreign bank is one of that has its headquarters in foreign country but operates in India as a private entity. यार कुछ याद आ रहा है, कुछ मतलब सिमिलर सा लग रहा है सर, ये ना फॉरेन कंपनी फॉरेन कंपनी सा लग रहा है। हाँ जी बेटा देखो, is one that had its headquarters in a foreign country but operates in India as a private entity. ठीक है, this bank are under the obligation to follow the regulations of its home country as well as the country in which they are in operating. मतलब पकड़ लो एक बैंक है अमेरिका में, ठीक है यार, कितने बंदों ने डीबीएस बैंक का नाम सुना है? डीबीएस, हाँ हाँ जी बेटा, डीबीएस बैंक सुना है? डीबीएस बैंक का एग्जांपल देता हूँ मैं, बहुत बढ़िया बैंक है, सेवन परसेंट इंटरेस्ट मिलता है। सर क्या बात कर रहे हैं सर? हाँ जी, D B S, D B S, ये जो बैंक है ना, डीबीएस जो है ना, ये सिंगापुर का बैंक है, ठीक है, डेवलपमेंट बैंक ऑफ सिंगापुर, ठीक है, सिंगापुर का बैंक है। तो ये जो बेटा है ना, ये तो इंडिया में भी तो सर्विस दे रहे हैं, इंडिया में भी सर्विस दे रहे हैं। तो इसको क्या करना पड़ेगा कि उसका जो सिंगापुर है ना, उसका तो बैंकिंग रेगुलेशंस जो है सब फॉलो करना ही पड़ेगा, प्लस जो है इंडिया में जो बैंकिंग रेगुलेशंस है ना, वो भी फॉलो करना पड़ेगा। बढ़िया है कि नहीं? उसके बाद देखो आरआरबीज देख लेते हैं, रीजनल रूरल बैंक्स। सिंपल बात है भाई, ये लोकेट कहाँ पर होता है? रूरल एरियाज में। इनका फंक्शंस क्या रहता है, इंपॉर्टेंट फंक्शंस देख लेते हैं। Providing banking and financial services to rural and semi urban areas. Semi urban sir, semi urban मतलब जो कि पूरा अर्बन नहीं है, अभी थोड़ा रूरल बाकी है उसमें, समझ में आ रहा है? पूरा अर्बन नहीं है, थोड़ा बाकी है उसमें, रूरल जो है उसका टच है उसमें। जैसे कि आपकी मम्मी नहीं बोलती आपको, जैसे आपकी मम्मी नहीं बोलती आपको कि यार बेटा तू तो पूरा जानवर जैसा है, ऐसा नहीं बोलती मम्मी। तो मतलब क्या, यू आर सेमी ह्यूमन, ठीक है, थोड़ा जानवर जैसा बिहेवियर और थोड़ा ह्यूमन जैसा, वही। उसके बाद देखो government operations like disbursement of wages of M G N R E G A workers. ये क्या है सर, इतना बड़ा नाम M G N R E G A, ये क्या है sir? Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, ठीक है। Government operations like disbursement of wages मिलता है उनको, ठीक है, disbursement of pension etcetera. Para banking facilities like debit cards, credit cards and locker facilities सब मिलता है सर। कहाँ पे? रीजनल रूरल बैंक्स को। अभी देखो स्मॉल फाइनेंस बैंक्स देख लेते हैं फटाफट फटाफट, टाइम नहीं है। Small finance bank, तो this is a niche banking segment. अभी यार ये नीच बैंकिंग सेगमेंट मतलब नीच, सर ये बैंक नीच है क्या, बहुत नीच है क्या सर? देखो ये जो है ना नीच, इसका बहुत सारा मीनिंग है। इंग्लिश डिक्शनरी में अगर आप देखोगे ना तो हज़ार के ऊपर मिल जाएगा इस पर्टिकुलर वर्ड का मीनिंग। लोग अलग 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 तरीके से ले सकते हैं, तो अपने कंपनी law में अलग तरीके से लेते हैं हम लोग, बहुत ही अलग अलग तरीके हैं, ठीक है, उसमें हम लोग लेते हैं। नीच का मतलब होता है हम लोग जैसे हम लोग बोले कि यार पर्टिकुलर एरिया, ठीक है, पर्टिकुलर एरिया। नीच का मतलब स्मॉल भी होता है, समझ में आ रहा है? Banking segment in the country and is aimed to provide financial institution to sectors of the society that are not served by other banks. समझ में आ रहा है? Particular area banking segment in the country. तो ये जो है ना बस पर्टिकुलर एरियाज में जो है ना वो बैंकिंग सर्विस देता है। सर कौन सा एरियाज? जहाँ पे दूसरे बैंकिंग सर्विसेज बैंकर्स जो है, जैसे कि foreign banks, regional rural banks, ठीक है, public sector banks, private sector banks, जिनको नहीं देते हैं ना सर्विस, उनको सर्विस देता है स्मॉल फाइनेंस बैंक। क्लियर है? The main customers of small small banks include micro industries, small and marginal farmers, unauthorized sectors, entities and small business unit. These are licensed under Section 22 of the Banking Regulation Act 1949 and are governed by the provision of RBI Act 1934 and FEMA. इतना डेट याद रखने का दरकार नहीं, इतना सो, सोच लो कि यार कौन से कौन से बैंकिंग रेगुलेटरीज इसको चलाते हैं। एक तो है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के अंदर चलता है और गवर्न्ड बाय आरबीआई एक्ट, समझ में आ रहा है, एंड फेमा। सर सर ये फेमा क्या है सर? फेमा ना भाई मेरे, फेमा है foreign exchange management act. Clear हो चुका है भाई। अभी देखो comparison between traditional banks and payment bank, ये बेटा आपको रीड करना है और कुछ नहीं है। अभी इधर पे देख लेते हैं urban cooperative bank and state cooperative bank, ये दो बचा है, देख लेंगे फटाफट। Urban cooperative banks refers to the primary cooperative banks located in urban and semi area, जहाँ पे वो लोग लोकेट है उनको कहते हैं हम लोग, जिस मतलब जो कोऑपरेटिव बैंक है ना जो कि अर्बन एरिया में, ठीक है, और सेमी अर्बन एरिया में लोकेट है, उसको हम लोग कहते हैं urban cooperative banks. This bank essentially lent to small borrowers and businesses centered, uh, uh, around communities, localities, workplaces, groups. ठीक है, उसके बाद देखो स्टेट कोऑपरेटिव बैंक क्या बताया, the state cooperative bank is federation of the central cooperative bank which act as the custodian of the cooperative banking structure in the state. अभी मतलब इसका मतलब क्या है सर? देखो सिंपल है, कस्टडियन मतलब वो बंदा जो टेक केयर करता है, ठीक है। तो एक पर्टिकुलर स्टेट में जितने भी कोऑपरेटिव्स बैंक है ना उसको पर्टिकुलरली टेक केयर कौन करता है? स्टेट कोऑपरेटिव बैंक। क्लियर है भाई। और अर्बन कोऑपरेटिव बैंक मतलब ये तो सेमी अर्बन एरियाज या फिर अर्बन एरियाज में लोकेटेड है, है कि नहीं? और उनका जो, अ, क्या कहते हैं उसको, बोरोवर्स है, वो स्मॉल बोरोवर्स रहते हैं, business centred amount, communities, localities, work places, groups etcetera. Clear है भाई मेरे? मेजर डेवलपमेंट्स जो है और ये फाइनल बेटा इसमें ख़त्म हो जाएगा अपना। तो बेटा ये जो मेजर डेवलपमेंट्स है ना ये बस रीड करना है, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक आप कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें कुछ एक्सप्लेनेशन का कुछ है ही नहीं, बस डेट्स है और कब कौन से डेट में क्या हुआ है वो है। ये रीड करना अच्छे से। उसके बाद देखो यहाँ पे ये जो है ना बेटा बहुत लोग डर जाते हैं कि कि सर ये क्या है सर, सर ये क्या चल रहा है सर, देखो फटाफट देखते हैं। एज ऑफ मई 2019 क्या हुआ sir, there are 20 public sector banks. यहाँ पे बस डेट है और उनका कर्म है, कौन से डेट पे कौन सा कर्म किया गया है, समझ में आ रहा है। 2019, मई 2019 मे, मे, मेरे स्टूडेंट, स्टूडेंट्स का जो है ना ये सबसे मतलब दिक्कत वाला चीज़ है ये, मतलब डेट और उसके दिन में क्या हुआ ये उनको याद करने के लिए बोल दो तो मतलब वो जैसे कि उनका किडनी मांग लिया हमने, ऐसा फील होता है उनको। तो अच्छा देख लो, मई 29 2019 को क्या हुआ, 20 public sector banks, 22 private sector banks and 44 foreign banks, 52 regional rural banks and 1542 urban cooperative banks and 9438 rural cooperative banks जो है वो डेवलप हुआ। कौन से डेट के बाद? मई 29, 2019, मई 29, 2019 के बाद, ठीक है। उसके बाद कौन कितने सारे हैं सर? इतने सारे हैं, नंबर्स याद रखियो थोड़ा बहुत। However, after the mergers, the country will have 12 public sectors banks, including State Bank of India. तो पब्लिक सेक्टर बैंक जो है ना, पब्लिक सेक्टर बैंक जो है वो कितने हैं सर? 12 पब्लिक सेक्टर बैंक है, including state of India, State Bank of India and Bank of Baroda, Bank of Baroda और State Bank of India, including them. उसके बाद देखो, Bank of India and Central Bank of India will continue to remain independent. हाँ जी बेटा, बैंक ऑफ इंडिया और Central Bank of India will continue to remain independent. It is interesting to note that credit offtake has been surging ahead over the past decade, aiding by strong economic growth, rising disposable incomes, increasing cons- consumerism and easier access to credit. Sir ये क्रेडिट, क्रेडिट ऑफ टेक का मतलब क्या होता है सर? क्रेडिट ऑफ टेक इसका मतलब होता है increase in credit, increase in credit growth. Credit का जो ग्रोथ है, लोन्स लेने का जो ग्रोथ है वो इंक्रीज हुआ है। समझ में आ रहा है? और देखो, over the past decade aiding by strong economic growth, किस चीज के लिए सर ग्रोथ हुआ? क्योंकि aiding by strong economic growth, rising disposable income, increasing consumerism and easier access to credit. ठीक है, इस वजह से क्रेडिट ग्रोथ जो है वो बढ़ा है सर, समझे? अभी देखो, ड्यूरिंग फाइनेंशियल ईयर 7 टू 18 क्या हुआ? क्रेडिट ऑफ टेक मतलब क्रेडिट ग्रोथ जो है grew at a at a annual growth rate, मतलब compound annual growth rate all together, ठीक है, all together grew 10.94% as of financial year 2019. Total credit extended surge to rupees 93,751.11, uh, sorry, 17 billion. इतना बड़ा नंबर सर, ये याद रखना है? नहीं, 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 इतना याद नहीं रखना है, चिल मारो, इतना याद नहीं रखना है, लेकिन कौन से साल में बढ़ा है वो तो याद रखना है ना। ओके, 18 तक कितना था? 10.94% बढ़ोतरी हुआ है। और 19 में कितना पहुंचा? हाँ जी, 19 में न्यूमेरिक वाइज दिया है उन्होंने कि इतना आया है, 19 में कैलकुलेशन करके 18 तक कितना था, ठीक है, 18 तक इतना ग्रो हुआ, ठीक है।
मतलब 18 में इतना ग्रो हुआ और 19 में कैलकुलेट करें तो कितना निकाला सर? 93,751.17 बिलियन। अभी देखो, demand has grown for both cooperative retail loans, particularly the service retails, consumer durable and agricultural line sector has led the growth in credit. Credit to non-food industries increased by, देखो credit to non-food industries increased by 12.3% year on year, reaching rupees 86.334 billion, ठीक है, इन मार्च 2019। इतना सर याद रखना दरकार है, उतना याद मत रखो, जितना हो सके उतना याद रखो भाई, मतलब स्वर्ग प्रवेश मत कर लियो पढ़ते पढ़ते, समझ में आ रहा है ना, जितना याद हो सके उतना याद करना। To capture the rural areas, India banks are expa-, expanding their businesses. According to RBI, under Financial Institutions Plan, five lakh ninety-eight thousand and ninety-three banking outlets were provided in villages as on March 2017. Villages में कितना आउटलेट हुआ बैंकिंग सेक्टर का, ये था, ये इतना नंबर, ठीक है। अभी देखो सितंबर 2018 में क्या हुआ, Ministry of Finance, Government of India launch the Financial Inclusion Index. This index will measure access, usage and quality to financial services. As on September 2018, Department of Financial Services, DFS, Ministry of Finance and National Informatics Center launched the Jan Dhan Darshak as a part of Financial Inclusion Initiative. तो ये याद रखिए, ये कब लॉन्च हुआ, Jan Dhan Darshak as a part of Financial Inclusion Initiative. It is a mobile app to help people locate financial services in India. मतलब ये क्या है सर, जन धन दर्शक, ये, ये एक मोबाइल ऐप है। इसको अगर आप ऑन करोगे ना तो बेटा कोई वीडियो नहीं चलेगा यहाँ पे, बस आपको ये दिखाई देगा कि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस कि-, कितने दूरी पे है, ठीक है, जहाँ पे हम लोग जाके अवेल कर सकते हैं क्या फाइनेंशियल हेल्प्स। अभी देखो, the increasing dynamic business scenario and financial sophistication has increased the need for customized exotic financial products. Banking are developed innovative financial products and advanced risk making method to capture the market area. Bank of Maharashtra tied up with, ये एक मणिपाल हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी है, समझ में आ रहा है, सिग्ना, पहले इसको बोलते थे मणिपाल सिग्ना, ठीक है, TTK, to market their insurance product across India, ठीक है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र किसके साथ टाई अप किया, Manipal Cigna TTK, to market their insurance product across India, उसका इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स को मार्केटिंग करने के लिए, समझ में आ रहा है। तो इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स मतलब सर, बेटा बेटा यार, इंश्योरेंस प्रोजेक्ट, इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स मतलब प्रोडक्ट ले लो, मतलब इंश्योरेंस ले लो, इंश्योरेंस ले लो, ये स्कीम है वो स्कीम है, मतलब the various schemes they want to sell, तो उसको प्रमोट करने के लिए, ठीक है, क्या किया उसको बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने सिग्ना टीटीके, मणिपाल सिग्ना टीटीके के साथ कोलैबोरेट किया, ठीक है। इतना बेटा आज के लिए इतना तक रहेगा, कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन पे अभी के अभी पूछना, कोई दिक्कत नहीं होगा।
तो आज के लिए इतना ही रखते हैं भाई। अगर वीडियो पसंद आया तो hit the like, share and subscribe button, ठीक है। सब्सक्राइब करोगे, लाइक करोगे, कमेंट करोगे, बेटा कमेंट करियो, कमेंट करने से मेरे को ताकत मिलता है, सुपरमैन जैसा फील करता हूँ मैं, और आपके लिए वीडियोस बनाता रहूँगा मैं, ठीक है। Thank you so much everyone, happy learning guys. देखो।